ये प्रेजेंटेशन में आप लोग सीखने वाले हो कि Opening Session में कैसे Trading करना है, वो भी सक्सेसफुली और हाई riskrewardratio कैसे मिले। तो ये जो Trading मेथड, ये Trading मेथड है pullback and scaling fundamental के ऊपर, जो बहुत ही अनोखा एक STRATEGY है जो मैंने खुद डेवलप किया। तो मैं एक Price Action डेवलपर हूँ, short term trading specialist, trading coach. मेरा नाम pravakar roy है। तो अभी चलो चार्ट पे बहुत अच्छा से समझ में आ जाएगा कि मैं कैसे Opening Session में Trading करता हूँ और हाई riskrewardratio वाला ट्रेड कैसे मिलता है, जो कि मैं बोलता हूँ कि ये क्वालिटी ट्रेड होता है। तो क्वालिटी ट्रेड कैसे पाने का है वो देख लो। तो यहाँ पे बैंक निफ्टी का पाँच मिनट का चार्ट लिया। तो देखो पहले इनिशियली एक बड़ा रेड कैंडल प्रोड्यूस हुआ। तो ये रेड कैंडल को जो हाई है और जो लो है ये दोनों मैं मार्किंग कर दिया और इसका 50% लेवल भी मार्क कर दिया। तो ऐसे एक 50% लेवल होता है। तो देखो प्राइस एक रिट्रेसमेंट कर रहा था ये रेड कैंडल प्रोड्यूस होने के बाद, उसके बाद फिर डाउन साइड मूवमेंट दिया और उसके बाद देखो एक रिट्रेसमेंट कर रहा है। तो ये जो इनिशियली ये जो लेवल मिला था, ये जो रेड कैंडल फॉर्मेशन हुआ था, तो ये लो में एक्सटेंड कर दिया, हाई भी एक्सटेंड कर दिया। तो देखो प्राइस हैवी वॉल्यूम और मोमेंटम के साथ बाहर आया और ये लेवल पे टेस्ट कर रहा है। तो मैं यहाँ पे जरूर सेल करूंगा और स्टॉप लॉस रहेगा ये कैंडल के ऊपर, क्योंकि ये जो लो है, ये जो लो है, ये लो को जो कैंडल ने तोड़ा है उसका हाई पे मैं रख सकता हूँ स्टॉप लॉस बिंदास। तो मेरा रिस्क इतना है छोटा सा, और अपकमिंग प्रॉफिट मैं कहाँ पे उठाऊंगा उसके लिए scaling करना पड़ेगा। तो कैसे वो देख लो। तो profit taking zone मुझे अगर ढूंढना है तो इसके लिए scaling करना पड़ेगा कहाँ से, ये जो मूवमेंट मिला था, ये जो बियरिश पुश मिला, ये बियरिश पुश आप ये लेवल से डाउन साइड scaling करोगे तो ऑलमोस्ट ऐसा एक लेवल होता है। तो देखो विजुअली कि आपका रिस्क इतना छोटा सा है और अपकमिंग रिवार्ड आप एक्सपेक्ट इतना किया, तो ऑलमोस्ट one is to four five ऐसा होता है। तो मैं ऐसा डिसाइड किया कि ये लेवल पे प्रॉफिट उठाऊंगा, मतलब बाय बैक कर लूंगा। ओके, तो अभी नेक्स्ट स्लाइड में चलो तो पूरा चार्ट में आपको समझ में आ जाएगा। तो देखो यही सेम चार्ट है। तो मैं क्या बोला कि ये लेवल पे, ये पोजीशन पे आपने सेल किया और स्टॉप लॉस यही था, और अपकमिंग रिवार्ड कहाँ पे उठाओगे, ये जो बियरिश मूवमेंट मिला था, ये टोटल बियरिश मूवमेंट का scaling करना है कहाँ से, ये लेवल से। तो ये लेवल से अगर scaling करोगे तो ऑलमोस्ट ऐसा एक लेवल होता है। तो ये हो गया आपका profit taking zone.
समझा? देखो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस दोनों ही सेम है, तो ये हो गया एक प्रकार का Trading टेक्निक। अभी देखो और एक चीज दिखाता हूँ सेम फंडामेंटल के ऊपर। अभी ये पोजीशन पे फोकस करो, ये जो एक बुलिश मूवमेंट हुआ तो ये बुलिश मूवमेंट को हमको सब पुश में डिवाइड करना है। तो यहाँ से ये जो एक पुश मिला बुलिश पुश, उसका रिट्रेसमेंट इतना है, तो ये अपना सेकेंड बुलिश पुश मिला। तो ये सेकेंड बुलिश पुश का जब 50% लेवल आपने मार्क कर दिया तो ऐसा एक लेवल होता है। तो देखो ये रेड कैंडल 50% के नीचे आके क्लोजिंग दिया है यहाँ पे, तो आप क्या समझोगे कि ये जो सेकेंड पुश है ये एक साइडवेज जोन फॉर्मेशन कर रहा है। वेरी सिंपल। तो अभी देखो ये जो साइडवेज जोन है, ये साइडवेज जोन से हेवी वॉल्यूम और मोमेंटम के साथ ये रेड कैंडल नीचे आके क्लोजिंग दिया और उसके बाद यहाँ पे टेस्ट कर रहा है ये साइडवेज जोन को। तो आप क्या करोगे, यहाँ पे बिंदास सेल करोगे और स्टॉप लॉस इसके ऊपर रखोगे, क्योंकि यही कैंडलस्टिक रेड कैंडलस्टिक ये साइडवेज जोन को तोड़ा है, यहाँ पे क्लोजिंग भी दिया था। तो फिर आपका रिस्क कितना है, ये छोटा सा एक रिस्क है आपका, और अपकमिंग प्रॉफिट देख लो कितना बड़ा है। तो इसी हिसाब से आप बहुत अच्छा से Trading कर सकते हो, क्वालिटी ट्रेड ले सकते हो। और एक डिस्क्लेमर दे देता हूँ, आज तक कोई ऐसा STRATEGY या मेथड पैदा नहीं हुआ जो 100% एक्यूरेट काम करता है। तो इसके लिए आपको trade management और मनी मैनेजमेंट ये दोनों चीज़ बहुत अच्छा से आना चाहिए। और जो Trading जो साइकोलॉजी है, माइंडसेट, ये भी बहुत मजबूत होना चाहिए, तब आप कंसिस्टेंट profitable trader बन पाओगे। जब आपका स्टॉप लॉस हिट होगा तो आप इतना छोटा सा स्टॉप लॉस लेके आप बाहर निकल जाओगे। यहाँ पे भी ऐसे ही है, ये पोजीशन पे अगर आपका ट्रेड गलत हो गया, प्राइस मूवमेंट आपका अगेंस्ट में चला गया, तो फिर आप इतना रिस्क लेके निकल जाओगे। लेकिन अगर प्रॉफिट होगा तो अच्छा आपको प्रॉफिट दे सकता है। तो इसी हिसाब से आपको Trading करना है, समझा। और एक मेथड जो मैंने ये चैनल पे पहले ही बहुत बार बोल चुका हूँ, वो देख लो। तो देखो वही सेम तरीका है, ये पोजीशन पे कैसे Trading करना है सक्सेसफुली वो देख लो। देखो ये जो बुलिश मूवमेंट है बहुत अच्छी बात है, ये एक फर्स्ट पुश है, इसका रिट्रेसमेंट इतना है, तो ये आपका सेकंड पुश मिला। अभी ये जो सेकंड पुश है इसका रिट्रेसमेंट करके यहाँ तक आया था, तो आपने ये डिस्टेंस ये लेवल से scaling किया ऊपर, तो ऑलमोस्ट ऐसे एक लेवल होता है। तो देखो उसके बाद अपसाइड मूवमेंट देने का कोशिश किया, लेकिन मैक्सिमम यहाँ तक आ पाया, और ये रेड कैंडल जो प्रोड्यूस हुआ ये जो लेटेस्ट जो बुलिश पुश है इतना, इसका 50% अगर मार्क कर दिया तो देखो 50% के बहुत नीचे आके यहाँ पे क्लोजिंग दिया। तब क्या समझना है कि ये जो बुलिश मूवमेंट दे रहा था, ये जो एक पुश दे रहा था, ये मैक्सिमम ये लेवल तक आ पाया, इसके ऊपर जाने का क्षमता को खो दिया। ये गैप का मतलब प्राइस को डाउन साइड मूवमेंट देगा, थ्रस्ट देगा, और उसके बाद एक अच्छा सिनेरियो हुआ वो देख लो। तो आपको मालूम पड़ा कि प्राइस को एक डाउनवर्ड थ्रस्ट देगा और उसके बाद ही ये जो बियरिश मूवमेंट चल रहा था, एक ग्रीन कैंडल प्रोड्यूस हुआ और नेक्स्ट यहाँ पे एक इन्वर्टेड हैमर कैंडलस्टिक फॉर्मेशन हुआ। तो फिर आप बिंदास ये लेवल पे सेल कर सकते हो, ऊपर स्टॉप लॉस रख सकते हो। तो ये हो गया आपका रिस्क और अपकमिंग रिवार्ड देख लो। तो ऐसे भी आप Trading कर सकते हो क्योंकि ये बियरिश मूवमेंट चल रहा था, सपोर्टेड बाय ये ग्रीन कैंडल है और उसके बाद ये क्वीन कैंडल फॉर्मेशन हुआ। इसको मैं क्वीन कैंडल बोलता हूँ क्योंकि ये कैंडलस्टिक आपको राजा बनाने का क्षमता रखता है। ये इतना पावरफुल कैंडलस्टिक है, ओके। और इसके बारे में अगर जानना है एक क्वीन कैंडलस्टिक के ऊपर, तो ये चैनल पे दो एक video देख लो, थंबनेल पढ़ के आपको समझ में आ जाएगा। तो देख के आपको बहुत अच्छा नॉलेज मिलेगा, फायदा मिलेगा। तो चलो और एक चार्ट पे चलते हैं तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखो यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक का पाँच मिनट का चार्ट लिया, तो ओपनिंग कैंडलस्टिक ये रेड कैंडलस्टिक फॉर्मेशन हुआ था। तो अभी इसको कैसे visualise करना है, देखो इसका हाई मार्क कर दिया, इसका लो मार्क कर दिया। तो ये एक बड़ा एक रेड कैंडल ऐसे ही सोचना है। तो इसके बाद एक रिट्रेसमेंट दे रहा है और ये पोजीशन पे एक क्वीन कैंडलस्टिक फॉर्मेशन हुआ, मतलब इन्वर्टेड हैमर शेप का ऐसा कैंडलस्टिक फॉर्मेशन हुआ। तो आपको क्या करना है कि ये एक बियरिश मूवमेंट चल रहा था, उसका रिट्रेसमेंट हो रहा है, तो ये क्वीन कैंडलस्टिक सपोर्टेड बाय एक ग्रीन कैंडलस्टिक, तो फिर आप बिंदास ये पोजीशन पे सेल करोगे, स्टॉप लॉस ऊपर रहेगा। तो उसी हिसाब से आप ये पोजीशन पे सेल करोगे, स्टॉप लॉस ऊपर रहेगा। तो ये आपका रिस्क है और अपकमिंग रिवार्ड कहाँ पे उठाना चाहिए, ये जो मूवमेंट मिला था, ये जो टोटल ये डिस्टेंस आप यहाँ से ये लेवल से scaling करोगे तो ऑलमोस्ट ऐसा एक लेवल होता है। तो यहाँ पे आपका प्रॉफिट उठाना चाहिए। तो देखो आपका रिस्क कितना है और आपका अपकमिंग रिवार्ड इतना बड़ा है। तो ऐसे ही ट्रेड करना है। तो ये हो गया Opening Session का। और एक मेथड मैं बताता हूँ। तो देख पा रहे हो ये पहले ही एक रेड कैंडल प्रोड्यूस हुआ। तो ये रेड कैंडल को कैसे visualise करना है वो देख लो। तो देखो सिंगल पहले ये मान लो टोटल एक लेटेस्ट बियरिश पुश है, ये लेटेस्ट एक बियरिश पुश है, ये लेटेस्ट बियरिश पुश का रिट्रेसमेंट हो रहा था, तो रिट्रेसमेंट कहाँ तक पहुंचा, यहाँ तक, जो कि ये बियरिश पुश का ऑलमोस्ट 50% लेवल पे है। और उसके बाद फिर डाउन साइड मूवमेंट भी दिया, और डाउन साइड मूवमेंट देने के बाद फिर ये लेवल को, ये जो पहला जो कैंडलस्टिक है, पहला कैंडलस्टिक का लो पे वो टेस्ट कर रहा है, तो कहाँ पे आप सेल करोगे, ये जो पोजीशन है यहाँ पे आप बिंदास सेल करोगे, आपका स्टॉप लॉस रहेगा ऊपर, क्योंकि ये जो लो है पहला कैंडलस्टिक का, ये लो ऑलमोस्ट यही कैंडल ने तोड़ा है, ऐसे ही समझ लेने का, क्योंकि ये गैप डाउन हुआ था यहाँ पे, फिर भी आपको ऐसे ही visualise करना है। तो आपका रिस्क कितना है और अपकमिंग रिवार्ड आपको scaling करना पड़ेगा। ओके, ये जो टोटल जो डिस्टेंस है आपको ए लेवल से scaling करना है, तो ऑलमोस्ट मान लो ऐसा। ओके, तो अभी चलो एक्सटेंडेड चार्ट पे चलते हैं, तो आपको और भी अच्छा से समझ में आ जाएगा। तो यही पोजीशन पे आपने सेल किए थे ए लेवल पे, और आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे था इसके ऊपर, तो आपका रिस्क कितना है और अपने प्रॉफिट टारगेट पाने के लिए ये लेवल scaling किए थे। ये जो टोटल जो डिस्टेंस है आपको यहाँ से scaling करना था, तो ऑलमोस्ट मान लो ऐसे एक लेवल होता है। तो ये आपका profit taking zone है, समझा, और PULLBACK जोन है। तो देखो यहाँ पे एक PULLBACK दे रहा था। अभी एक मजे की बात देखो कि क्वालिटी ट्रेड कैसे ढूंढना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पोजीशन पे अभी थोड़ा फोकस करो, तो देखो ये एक बियरिश पुश है यहाँ से ये लेवल तक, तो ये बियरिश पुश का रिट्रेसमेंट हो रहा था, तो रिट्रेसमेंट हो गए। देखो ये बियरिश पुश का अगर 50% मार्क करूँ तो ऑलमोस्ट ऐसा एक लेवल होता है। तो ये 50% लेवल पे वो टेस्ट किया, टच किया, और उसके बाद फिर डाउन साइड मूवमेंट दे रहा था। तो फिर मैं scaling क्या करता, ये जो मूवमेंट मिला था पहले हमको ये लेवल से scaling करना है डाउन में, तो मान लो ऐसा एक पोजीशन होता है, जाएगा नहीं बोल के मैं यहाँ पे scaling कर रहा हूँ, मार्किंग कर रहा हूँ। तो देखो उसके बाद यहाँ तक आके पहुंचा था। ये जो लेटेस्ट जो बियरिश पुश है, ये लेटेस्ट बियरिश पुश का 50% अगर आप मार्क कर दिया तो ऐसा एक लेवल होता है। तो देखो ये ग्रीन कैंडल ऊपर आके क्लोजिंग दिया 50% लेवल के ऊपर, तो फिर आपको क्या समझना है, ये जो इनविजिबल जो गैप है, ये गैप का मतलब प्राइस को अपसाइड थ्रस्ट देगा। उसके बाद देखो थ्रस्ट दिया, तो आप बिंदास जहां पे मिले आप वहां पे बाई कर सकते हो, स्टॉप लॉस नीचे रखो। उसके बाद देखो कितना अच्छा बड़ा एक मूवमेंट दिया। तो इसी हिसाब से भी आप Trading कर सकते हो बिंदास, कोई दिक्कत नहीं। अभी देखो ये पोजीशन पे थोड़ा फोकस करो, तो देखो ये जो बुलिश मूवमेंट चला, ये बुलिश मूवमेंट का ये फर्स्ट पुश है और इसका रिट्रेसमेंट इतना था, तो ये सेकंड पुश मिला।
अभी ये सेकेंड पुश का 50% अगर आप मार्क करोगे तो ऑलमोस्ट ऐसा एक लेवल होता है। जब ये 50% के नीचे आके क्लोजिंग दिया, ये कैंडलस्टिक यहाँ पे दिया, तब क्या समझना है कि एक सेकंड जो पुश मिला था एक साइडवेज जोन है, समझा, एक साइडवेज जोन है। देखो प्राइस ये रेड कैंडल ने हेवी वॉल्यूम और मोमेंटम के साथ बाहर आके क्लोजिंग दिया है यहाँ पे, और उसके बाद ये लेवल पे टेस्ट कर रहा है। तो आप क्या करोगे, ये जो रेड कैंडल जो ये साइडवेज जोन को लोअर पोर्शन को जो तोड़ा था, इसको ऊपर आपको स्टॉप लॉस रखना है। तो आपका रिस्क कितना है और अपकमिंग रिवार्ड पेशेंस रखोगे तो मिलेगा। तो इसी हिसाब से आपको Trading करना है एक्चुअली, तो आप बहुत ज़्यादा फायदे में रहोगे। तो ये जो जगह पे जो मैं बोला, अगर ऐसा स्ट्रक्चर आपको समझ में आ रहा है तो ही आप ट्रेड करो, नहीं तो बैठे रहो। जैसे मछली पकड़ने के लिए जो बैठा रहता है ना बर्सी लेके, तो ऐसे ही आपको पेशेंस रख के बैठ के देखना पड़ेगा। जब आपको स्ट्रक्चर समझ में आता है, pull back and scaling fundamental, जब आपको ऐसा इनविजिबल गैप दिखाता है, तब आप बिंदास बाई और सेल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो ऐसे Trading करना सीखो तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा रहेगा। ओके, और जो प्रोफेशनल trader है, सबसे बड़ी बात है वो लोग ये जानता है it's a probability game, nothing else. तो आपको प्रोबेबिलिटी लेके खेलना है, कहाँ पे प्रोबेबिलिटी हाई कि आपका निर्धारित दिशा में प्राइस मूवमेंट हो सकता है। उसके बाद सिर्फ आपको trade management और प्रॉपरली मनी मैनेजमेंट करना पड़ेगा, तो ही आप कंसिस्टेंट profitable trader बन पाओगे। और जब प्रॉफिट एंड लॉस जब जांच करोगे तब आपको सीरीज ऑफ ट्रेड्स लेके जजमेंट करना चाहिए, ना कि ट्रेड बाय ट्रेड। अगर ट्रेड बाय ट्रेड करोगे तो फिर आप बहुत ज़्यादा फंसोगे। और सीरीज ऑफ ट्रेड्स बोले तो कि आपने ये trading session में तीन ट्रेड लिया या पांच ट्रेड लिया, उसके हिसाब से total net profit and loss क्या हुआ उसके ऊपर डिपेंड करता है। कितने बार प्रॉफिट एंड लॉस हुआ उसके हिसाब से आपको जजमेंट करना चाहिए। ऐसे भी बहुत Traders है जो thirty percent, thirty five percent, forty percent win rate लेके भी बहुत बहुत अच्छा पैसा जनरेट करते हैं, प्रॉफिट उठाता है। तो वो बोलते हैं कि एक्चुअली प्रॉपर trade management करना और मनी मैनेजमेंट करना, तो उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करो, Trading साइकोलॉजी और माइंडसेट के ऊपर ज़्यादा फोकस करो, तो आपको सफलता मिलेगा ही मिलेगा। और ये चैनल पे ऐसे ही छोटा-छोटा video में Price Action को निचोड़ के मैंने रिप्रेजेंट किया, तो वो देख लो, तो आपको बहुत इजीली एक व्यू मिल जाएगा कि कैसे Price Action trader बन सकते हो। तो मैं ये trader को सिखाता हूँ कि कैसे Price Action trader बनना है, कोई Lagging इंडिकेटर यूज करने का जरूरत नहीं है। तो ये चैनल पे हिंदी और बंगाली में अलग-अलग प्लेलिस्ट है, आप जाके प्लेलिस्ट में देखो तो आपको बहुत अच्छा नॉलेज मिलेगा, सीख पाओगे कुछ फ्री में। और मेरा नाम pravakar roy है, ये नाम भी मत भूलो, बहुत काम पे आने वाला है। तो चलो, हरे कृष्णा।